Hello students, welcome to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal and I am your mentor for upcoming teaching examination. So students, we are starting our new chapter that is our environment, यानी कि हमारा पर्यावरण। तो जैसे तो वैसे तो हम लोग अपना सारा का सारा इतने टाइम से जो हमने lecture सीरीज शुरू करी हुई है उसमें हम environment के बारे में ही पढ़ रहे हैं, बट अब अब अगर हमें अलग से कुछ दिया हुआ है, अगर ये चैप्टर तो देखते हैं इसमें हमने क्या-क्या पढ़ेंगे। हमारा पर्यावरण, ठीक है। अब देखो बच्चों, इसमें हम पहले मैं थोड़ा सा इसके वर्ड के बारे में बता देती हूँ कि पर्यावरण वर्ड कैसे बना। तो ये बना हमारा दो शब्दों से, परि और आवरण। परि का मतलब यहाँ पे है चारों ओर। ये परी वो वाली सोन परी वाली परी नहीं है, ये परी छोटी की मात्रा, उपसर्ग है ये परी, चारों ओर। और आवरण का मतलब होता है ढके हुए, यानी कि वो सारी चीज़ें जो चारों ओर से हमें किसी न किसी तरीके से ढके हुए हैं, हमारे चारों तरफ प्रेजेंट है, मौजूद है, उसे हमने क्या बोला, पर्यावरण। वहीं अगर मैं इस इंग्लिश वर्ड की बात करती हूँ तो इसकी उत्पत्ति हुई हमारे एक फ्रेंच वर्ड से, फ्रेंच वर्ड एनवायरोन, ठीक है, जिसका मतलब भी क्या होता है कि जितनी भी चीज़ें हमारे चारों ओर मौजूद हैं, हमारे चारों ओर प्रेजेंट हैं और कैसे ना कैसे हमें इफ़ेक्ट कर रही हैं, कैसे ना कैसे हमें कवर करी हुई हैं, तो वो सब हमारी किस में आती हैं, environment में आती हैं। अगर मैं और बात करूँ इसके बारे में तो कुछ इस तरीके से कि एक बच्चे को जब से बच्चे का जन्म होता है और जब से उसकी मृत्यु तक जो भी चीज़ें उसको अफेक्ट करती हैं, उसके आसपास की जो भी चीज़ें उस पर प्रभाव डालती हैं, वो सारी की सारी हमारी किसके अंदर आती हैं, environment के अंदर आती हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो environment का मतलब क्या हो गया, environment का मतलब वो सारी चीज़ें जो हमें चारों तरफ से ढके हुए हैं और हमें अफेक्ट करती हैं। अब हम देखेंगे बच्चों के our environment में इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। देखो अभी जैसे कि हम लोगों ने अपने पा-, चार पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, तो environment के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। तो इसमें अब जो मैं आपको एक फ्लो चार्ट बनवा रही हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या-क्या है our environment में। तो our environment में, या मैं अगर environment की बात करूँ तो environment दो तरीके का हो सकता है। एक हमारा नेचुरल यानी कि प्राकृतिक, और वहीं दूसरा होता है हमारे पास मैन मेड, यानी कि मानव निर्मित। अब ये जो बच्चों हमारा प्राकृतिक है, ये फर्दर हमारा टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, एक हमारा बायोटिक और एक अबायोटिक, यानी कि जैविक और अजैविक। अब बच्चों जैविक भी फिर हमने फर्दर डिवाइड्स करा। जैविक में हमारी क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, हमारा आ जाता है पूरा का पूरा प्लांट किंगडम, ठीक है, यानी कि पौधे जगत। फिर आ जाता है हमारे इसमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मीन्स सूक्ष्मजीवी। बच्चों बस अभी हम वो लेके चल रहे हैं इस चैप्टर में कि हमें हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या-क्या चीज़ें हम इसमें चैप्टर में देखेंगे। अभी बस मैं आपको एक वो इसका ओवरव्यू दे रही हूँ। Plant kingdom, micro organisms, then हम देखेंगे इसमें एनिमल किंगडम यानी कि जंतु जगत, ठीक है। ये वाली जो चीज़ें थी हमारी किसमें, जो कि हमारी बायोटिक में आती हैं, यानी कि लिविंग चीज़ों में आती हैं। अब हम बात करते हैं एबायोटिक की, तो ये हमारा हो सकता है एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल, फिर आ सकता है इसमें हमारा हाइड्रोस्फेयर यानी कि जलमंडल, और इसके बाद हमारा आता है लास्ट में लिथोस्फेयर यानी कि स्थलमंडल। अब देखो हमारा मैन मेड एनवायरनमेंट में क्या आता है। मैन मेड में हमारी जनरली वो चीज़ें आती हैं जिस एनवायरनमेंट को हमने अपने लिए खुद बनाया है, जैसे कि हमारा कल्चरल एनवायरनमेंट हो गया, एस्थेटिक हो गया, मतलब सौंदर्य एनवायरनमेंट हो गया, हमारा फिजिकल एनवायरनमेंट हो गया, वो सब इसमें। तो यहाँ से हमारे जनरली क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, हमें केवल और केवल अपना ये वाला पार्ट ही कवर करना है। अब देखो स्टूडेंट्स, मैंने आपको इसमें प्लांट किंगडम पूरा का पूरा करा दिया प्रीवियस लेक्चर्स में, आपको एनिमल किंगडम पूरा का पूरा करा दिया गया है।
आपको बस केवल बायोटिक में क्या पढ़ना है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वाला पार्ट पढ़ना है। और इसमें हम तीनों पार्ट बिल्कुल डिटेल्ड में देखेंगे कि एटमॉस्फेयर क्या होता है, किस तरीके से वो काम करता है, किस तरीके से प्रोटेक्ट करता है। Then hydrosphere यानी कि जितना भी हमारा जल वाला पार्ट है वो कवर करेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे अपनी अर्थ का लिथोस्फेयर यानी कि जो रॉक्स वगैरह वाला पार्ट है हमारी अर्थ का, उसको हम स्टडी करेंगे। तो अब हम एक एक करके सारे चीज़ों को ले देखते हुए चलते हैं कि किसमें क्या क्या प्रेजेंट है, कैसे कैसे इसमें लेयर्स डिवाइडेड है, कौन कौन किस तरीके का काम करता है। अगर ये हमारी अर्थ पे प्रेजेंट है तो इसकी खास वजह है कि क्यों प्रेजेंट है, किस तरीके से काम करती हैं, वो सब देखेंगे। तो let's move to topic atmosphere यानी कि वायुमंडल। तो अब चलते हैं। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, एटमॉस्फेयर में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। एटमॉस्फेयर है क्या? एटमॉस्फेयर हमारे पास किसका मिक्सचर होता है? एक तो गैसेस का, ठीक है, डस्ट का और वाटर वेपर का। वाटर वेपर यानी कि गैसेस का मतलब आपको पता ही है, गैस जितनी भी हमारी जैसे कि ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सब चीज़ें, डस्ट धूल कण, ठीक है, और वाटर वेपर यानी कि जो हमारा पानी होता है जब वो भाप के फॉर्म में होता है, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा अगर आप कभी कोस्टल एरिया में गए हो या कोस्टल एरिया भी छोड़िए, जब आपके आसपास बारिश होती है या बारिश आने वाली होती है मानसून वाला, तो बहुत चिपचिपा टाइप का मौसम आपको देखने को मिलता है अपने आसपास। तो उस टाइम क्या होता है कि जो वाटर वेपर्स होती हैं यानी कि जो हमारी पानी की अमाउंट होती है हमारी एयर में, वो ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, नमी बढ़ जाती है। आप खुद ही लगता है ना बहुत चिपचिपा मौसम हो रहा है, ना सूख रहा है ना गीला हो रहा है, वो वाली चीज़, तो वो किसकी वजह से होती है? वाटर वेपर्स की वजह से। तो जितनी ज़्यादा वाटर वेपर होंगी उतनी ही ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी। ह्यूमिडिटी को हिंदी में बोलते हैं हम नमी, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को मिलके हमारा क्या बनता है? इन सब चीज़ों से मिलके बनता है हमारा एटमॉस्फेयर। अब देखो बच्चों, जो हमारा अर्थ है, हम जानते हैं कि हमारा सोलर सिस्टम है उसमें एट प्लैनेट्स हैं, सन है, लेकिन केवल और केवल अर्थ ही एक ऐसा यूनिक प्लैनेट है जिसके पास ही कैपेबिलिटी है, जिसके पास लाइफ है, बाकी और प्लैनेट्स के पास लाइफ नहीं है। तो हमारी अर्थ के पास ऐसा स्पेशल क्या है? देखो हमारी अर्थ के पास क्या है, हमारी अर्थ के पास सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए होता है? पानी चाहिए होता है, वो है हमारे पास। फिर हमें ऑक्सीजन चाहिए रहने के लिए, वो है हमारे पास। Then और भी जितने भी फैक्टर्स हैं वो केवल और केवल हमें कहाँ मिलते हैं, वो मिलते हैं हमें अर्थ पे, जिसकी वजह से यहाँ पे लाइफ पॉसिबल हो पाती है। और इसी वजह से जो हमारी अर्थ है वो अपने आप में एक बहुत यूनिक प्लैनेट माना जाता है। अब देखो, अगर आपसे कोई पूछ ले कि अब एयर क्या है, है ना, कि एयर हम किसको बोलेंगे, तो एयर क्या है हमारे पास, mixture of gases, mixture of gases, यानी कि गैसों का मिश्रण, ठीक है। अब इस गैस के मिश्रण ने क्या किया हुआ है कि अगर ये अर्थ है हमारी, तो इस गैस के मिश्रण ने क्या कर रखा है, हमारी अर्थ को कवर किया हुआ है इस तरीके से, और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं एटमॉस्फेयर। आ रही है बात समझ में कि बच्चों अगर ये हमारी अर्थ है, यानी कि अगर ये हमारी पृथ्वी है, तो इसके चारों ओर क्या कर रखा है एयर ने, इसके चारों ओर अपना घेरा बनाया हुआ है, ठीक है। अब इसका मेन काम क्या होता है, मेन काम होता है कि जो हमारी सन की एनर्जी आ रही है उसको ट्रैप करना, प्लस जो उनसे हार्मफुल रेडिएशंस आ रही हैं उससे हमारी अर्थ को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। आई बात समझ में कि एयर का काम क्या है, एटमॉस्फेयर क्या है, ये सब क्लियर हो रहा होगा। अब बच्चों ऐसा नहीं है कि इसने कवर किया हुआ है तो ये बस एक लेयर है, नहीं, ये अपने आप में काफ़ी थिक लेयर है, जो कि कहाँ से शुरू हो जाती है, जो कि हमारी कहाँ तक चलती है, 1600 किलोमीटर्स तक चलती है लगभग, ठीक है, अप्रॉक्सली 1600 किलोमीटर। यानी कि अगर ये मेरी अर्थ की सरफेस है तो यहाँ से 1600 किलोमीटर तक मेरे को क्या देखने को मिलेगा, एटमॉस्फेयर देखने को मिलेगा। अब जब ये रेंज आप सोच के देखिए इतनी बड़ी है, तो हमने क्या करा, ऐसा देखने में आया जब हमने रिसर्च करी कि हमने अपनी इन लेयर्स को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करता चला गया, और हमने ये भी ढूंढने की कोशिश करी कि हमारी अर्थ में क्या-क्या चीज़ें हैं या कौन-कौन सी गैसेस हैं जो हमारी अर्थ में मिलती हैं। तो ध्यान रखना, इसका कंपोजिशन कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है। हमें अपनी अर्थ में क्या-क्या देखने को मिलती है, सबसे ज़्यादा मिलती है नाइट्रोजन 78%, देन ऑक्सीजन मिलती है हमें 20.9%। तो देखो अब आपको ध्यान से देखने पे समझ में ही आ रहा होगा, केवल और केवल 99% तो इन्हीं दोनों गैसेस ने बना दिया, अगर हमारे पास 100% गैसेस हैं तो, ठीक है। फिर हम देखते हैं CO2, तो CO2 कितना है हमारे पास, 0.036। Then argon है, नियॉन है। अब ये वाली जो गैसेस है ना बच्चों, आर्गन और नियॉन, ये कैसी गैसेस हैं, ये हमारी नॉन रिएक्टिव गैसेस हैं, नोबल गैसेस हैं। नोबल गैसेस कौन सी, अक्रिय गैसेस जिन्हें हम बोलते हैं। अब ये क्या होता है कि एनवायरनमेंट में सिर्फ पड़ी रहती हैं, ये आप अपने आप से कोई रिएक्शन नहीं करती, ठीक है। हीलियम ये सब हैं, तो इसका ratio 0.93, then helium है हमारे पास 0.0005, two four. ठीक है, तो ये कुछ हमारे पास कॉम्पोजिशन था। तो ध्यान रखना, अगर आपसे दो सबसे ज़्यादा गैसेस का नाम पूछ लिया जाए तो वो कौन सी हमारे पास अवेलेबल, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। और केवल और केवल इस ऑक्सीजन की वजह से ही हमारी जो अर्थ है वहाँ पे लाइफ पॉसिबल है, वहाँ पे हम सर्वाइव कर पा रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर, यानी कि जो हमारी एटमॉस्फेयर की एटमॉस्फेयर है उसका संरचना किस तरीके से है, उसको हमने कैसे कैसे डिवाइड्स करा हुआ है लेयर्स में, उन सब चीज़ों के बारे में देखते हैं। तो नेक्स्ट हेडिंग है स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर, यानी कि वायुमंडल की संरचना। अब देखो, जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसको जनरली हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड करा, हमने उसको डिवाइड करा फाइव लेयर्स में। पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी। अब मान लो कि ये हमारी अर्थ है, यानी कि हमारी पृथ्वी है, तो इसमें से जो सबसे पहली लेयर आती है जो हमारे अर्थ के सबसे नज़दीक है वो होती है ट्रोपोस्फेयर, यानी कि जिसे अगर मैं हिंदी में बोलती हूँ क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल। इसके बाद आती है स्ट्रेटोस्फेयर, मीन्स समताप मंडल। अभी हम डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स के इन सारी लेयर्स का काम क्या-क्या होता है या हमने इनको लेयर्स में क्यों डिवाइड करा हुआ है उसके बारे में भी जानेंगे। Then mesosphere, इसके बाद आती है हमारी आयनोस्फेयर और लास्ट आती है एग्जॉस्फेयर। ठीक है, हिंदी में देखते हैं तो हिंदी में हम इसको बोलते हैं मध्यमंडल, ठीक, इसको हम बोलते हैं बाह्य मंडल। और आयनोस्फेयर को बच्चों एक चीज़ और याद रखना, इसको हम थर्मोस्फेयर भी बोलते हैं। ठीक है, इसको हम थर्मोस्फेयर भी बोलते हैं और हिंदी में इसका नाम होता है आयन मंडल। ठीक, अब देखो, अब बहुत ध्यान से हर एक चीज़ को, हर एक लेयर को समझते चलना। जो आपके मेनली क्वेश्चन बनता है एटमॉस्फेयर से, वो इन्हीं लेयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सी लेयर हमारा किस तरीके से काम करती है। तो ये जो हमारी लेयर होती है ये हमारी होती है एट से एटीन किलोमीटर तक।
ध्यान रखना पोल्स पे हमारी जो होती है ये होती है 8 और 18 होती है हमारी इक्वेटर पे, ठीक है। अब जितनी भी आप मौसम संबंधी घटनाएँ देखते हैं, जितनी भी आप क्लाइमेटिक कंडीशंस देखते हैं कि आंधी आ रही है, तूफान आ रही है, हेल स्टॉर्म आ रहे हैं, यानी कि बर्फ़बारी हो रही है, बारिश हो रही है, ये जितनी भी चीज़ें होती हैं, जितनी भी हमारी क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, वो सारी की सारी कहाँ पे होती हैं, वो सब होती हैं हमारी ट्रोपोस्फेयर में, यानी कि क्षोभ मंडल में। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग जितनी भी मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं, मौसम संबंधी घटनाएं यानी कि ऑल क्लाइमेटिक कंडीशन। अब देखो जैसे जैसे स्टूडेंट्स हम अपनी अर्थ से दूर जाते जाते हैं, जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं, वैसे वैसे हमारे टेम्परेचर में गिरावट आती हुई दिखती है हमें, यानी कि जो हमारा टेम्परेचर है वो कम होता चला जाता है। अब किस तरीके से कम होता है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर मैं 165 मीटर ऊपर जा रही हूँ तो मेरा 1 डिग्री सेल्सियस कम हो जाएगा। मतलब अगर मैं 165 मीटर ऊपर गई तो 1 डिग्री कम। मान लो कि अगर हमारी अर्थ पे आज टेम्परेचर 25 था, तो जैसे ही मैं ऊपर जाऊंगी, अर्थ से दूर जाऊंगी जाऊंगी तो 1 डिग्री कम, फिर मैं 165 ऊपर और गई, फिर से 1 डिग्री कम। इस तरीके से हमारा जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज़ होता रहता है, ठीक है। तो इसका मेन काम ट्रोपोस्फेयर का क्या होता है कि जितने भी हम क्लाइमेटिक कंडीशंस देखते हैं, सारी जो मौसम से संबंधित घटनाएँ होती हैं, आंधी, तूफान, बारिश, ये सब हम किस में देखते हैं, ये देखते हैं हम ट्रोपोस्फेयर में, यानी कि हम देखते हैं इसको कहाँ पे, क्षोभ मंडल में। अब देखिए बच्चों, अब यहाँ पे एक लेयर हमें मिलती है देखने के लिए, दैट इज ट्रोपोपॉज। इसको मैं यहाँ मेंशन कर रही हूँ, ट्रोपोपॉज। अब आपको लग रहा होगा मैम ने तो अब ये 5 लेयर्स बताई थी, अब पता नहीं है ट्रोपोपॉज कहाँ से आ गया। तो बच्चों ट्रोपोपॉज कुछ नहीं होता, अभी आप हर लेयर के बाद एक पॉज पढ़ोगे, इस पॉज का मतलब क्या होता है, रुकावट, ठीक है, रुकना। अब यहाँ पे हम किस तरीके से रुक रहे हैं कि यहाँ पे जितनी भी मेरी क्लाइमेटिक कंडीशंस है, यहाँ पे किसी तरीके का आपको चेंज होने को नहीं मिलेगा। जबकि अगर मैं इस लेयर में बात करूँ तो कहीं पे आपको टेम्परेचर थोड़ा कम ज़्यादा होता हुआ दिखाई देगा, प्रेशर कम ज़्यादा होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन जो ये मेरा ट्रोपोपॉज वाला पार्ट है, इसमें क्या हो रहा होगा, इसमें सारी की सारी जितनी भी हमारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं, जैसे कि प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, ये सब कुछ कांस्टेंट रहता है। आ रही है बात समझ में? तो ट्रोपोपॉज हमारी वो लेयर है, वो जगह है जहाँ पे मेरे सारे जो ये प्रेशर वगैरह ये सब चीज़ें कैसी हो जाती हैं, आपस में कांस्टेंट हो जाती हैं। अब इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट लेयर की तरफ, दैट इज़ स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर में सबसे इंपॉर्टेंट बात हमें जो मिलती है वो होती है ओजोन।
ओ थ्री, यानी कि जो ओजोन लेयर होती है वो हमें कहाँ मिलती है? स्ट्रेटोस्फेयर में मिलती है। अब हम जानते हैं कि जो इसका मेन काम होता है वो क्या होता है? इसका काम होता है कि जो हमारी अर्थ से, सॉरी, हमारी जो सन है उससे जो यूवी रेज निकलती हैं उससे हमारी अर्थ को प्रोटेक्ट करना। अब यूवी रेज कौन सी होती हैं, क्या होती हैं? यानी कि जिनको आप बोलते हैं हिंदी में पराबैंगनी किरणें। तो जो पराबैंगनी किरणें सूर्य से हमारी तरफ आती हैं, ये क्या करता है, उसको वहीं पर रिफ्लेक्ट बैक करके वापस भेज देता है या फिर उसको एब्जॉर्ब कर लेता है ताकि वो अर्थ तक ना आ पाए और हमें नुकसान ना पहुंचा पाए। ठीक, और बच्चों एक चीज़ और हमें ध्यान रखनी है कि इसका डिस्टेंस कितना होता है अर्थ से, इसका डिस्टेंस होता है 50 किलोमीटर्स तक। ठीक है, इसका कितना होता है 50 किलोमीटर्स तक। अब ध्यान रखना बच्चों एक चीज़ और कि जितने भी आपके मीजोस्फेयर तक आप ध्यान रखेंगे एक चीज़ कि यहाँ तक ना आपको सब कुछ होमोजीनियस देखने को मिलेगा। होमोजीनियस से मेरा क्या मतलब है, कंपोजिशन से, कि यहाँ पे आपको सारी चीज़ें ना, जितने भी एयर के कंपोनेंट्स हैं, जब मैंने आपको नाइट्रोजन बताए, ऑक्सीजन बताए, यहाँ सब आपको लगभग लगभग बराबर देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे मैं इस मध्य मंडल से ऊपर की तरफ चलूँगी तब क्या होगा कि जो हमारी एयर्स का रेशो है, गैसेस का रेशो है आपस में, वो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे होना शुरू हो जाएगा। तब वहाँ पे आपको सब जगह एक सी चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। अब बच्चों एक चीज़ और देखो, मैंने अभी आपको बताया कि जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ेंगे वैसे वैसे हमारे टेम्परेचर में कमी आती चली जाएगी। लेकिन अब हमें ये ध्यान रखना है कि ओजोन, ये जो हमारी स्ट्रेटोस्फेयर होती है, इसमें आपको टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा, अरे मैडम ने ये क्या बोलती जा रही हैं, अभी तो कह रही थी कि टेम्परेचर ऊपर बढ़ेगा, अभी कह रही थी कम होगा, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो देखो अब इसको समझने का तरीका, मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ेंगे वैसे वैसे हमारा टेम्परेचर क्या होगा, वैसे वैसे हमारा टेम्परेचर कम होगा। लेकिन फिर मैंने आपको क्या बताया कि स्ट्रेटोस्फेयर में क्या प्रेजेंट होती है, ओजोन गैस प्रेजेंट होती है, जिसका काम क्या होता है, जिसका काम होता है जो सन से रेज आ रही हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेना। अब आप खुद एक बात सोचिए कि जब सन से रेज आ रही हैं उसको ये ओजोन गैस क्या कर रही है, एब्जॉर्ब कर रही है। जब ये एब्जॉर्ब कर रही है तो ऑब्वियस बात है उसका टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाएगा, उसका जो ताप है वो बढ़ जाएगा। इसीलिए बच्चों इस जो आ, क्या कहते हैं स्ट्रेटोस्फेयर में क्या होता है, जो टेम्परेचर होता है हमारा वो बढ़ जाता है। ध्यान रखेंगे इस बात को। यहाँ पे हमारा टेम्परेचर जैसे जैसे मैं ऊपर जा रही थी कम हो रहा था, लेकिन जैसे जैसे मैं स्ट्रेटोस्फेयर वाली लेयर में ऊपर जाऊंगी वैसे वैसे मेरा टेम्परेचर राइज करेगा। ये बात हमें ध्यान रखनी है। अब इसके बाद जितने भी हमारे जो जेट वगैरह होते हैं, जितने भी हमारे फाइटर जेट्स होते हैं, वो सब इसी लेयर में हमारे उड़ते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उन्हें किसी भी तरीके का कोई आ, मौसम संबंधी कोई भी आपको घटनाएं नहीं देखने को मिलेंगी, तो वो यहाँ से आराम से फ्लाई कर सकते हैं, आराम से उड़ सकते हैं। इसीलिए जितने भी हमारे जेट फाइटर जेट वगैरह होते हैं वो सब इसी में उड़ते हैं। ठीक, नेक्स्ट अब हम चलते हैं मीजोस्फेयर की तरफ, मध्य मंडल की तरफ। तो यहाँ पे आते आते हमारा जो टेम्परेचर है अब वो फिर से कम होना शुरू हो जाता है, यानी कि जो ताप है वो फिर से कम होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई और फिनोमेना काम ही नहीं कर रहा। सिर्फ जो मैंने आपको सबसे बेसिक फिनोमेना बताया था कि जैसे जैसे हम हाइट पे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे टेम्परेचर कम होता जाएगा, तो केवल और केवल यहाँ पे वही फैक्टर काम कर रहा है, इसीलिए जो हमारा टेम्परेचर है यहाँ पे वो कम होगा। और एक चीज़ ध्यान रखेंगे इस लेयर के बारे में कि ये हमारी सबसे ठंडी लेयर होती है, सबसे ठंडी लेयर होती है, यानी कि मोस्ट कोल्डेस्ट। अब आपको देखो क्वेश्चन किस तरीके से बनेगा आपसे, तो आपसे क्वेश्चन बनेगा कि जितनी भी हम क्लाइमेटिक कंडीशंस है वो कौन सी लेयर में देखने को मिलेगा, वो आपको मिलेगा सारा का सारा ट्रोपोस्फेयर में। फिर अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आपको ओजोन गैस कहाँ देखने को मिलेगी, तो वो आपसे कहाँ मिलेगी, स्ट्रेटोस्फेयर में। नेक्स्ट अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये बताओ कि जो आपने पांच लेयर पढ़ी हैं, देखी हैं, उसमें से सबसे ठंडी लेयर यानी कि सबसे जो टेम्परेचर कम होगा वो कौन सी लेयर का होगा, तो ध्यान रखना स्टूडेंट्स वो रहेगा आपकी मीजोस्फेयर का, यानी कि मध्य मंडल का। तो स्टूडेंट्स जिस तरीके से हमें ट्रोपोस्फेयर लेयर में और स्ट्रेटोस्फेयर की लेयर में बीच में एक पार्ट मिलता था ट्रोपोपोज वाला, इसी तरीके से हमें मीजोस्फेयर लेयर में और स्ट्रेटोस्फेयर लेयर में एक बीच का पार्ट मिलता है जिसको हमने क्या बोला, स्ट्रेटोपॉज। अब स्ट्रेटोपॉज भी वही है, यहाँ पे हमारा किसी भी तरीके का कुछ भी चेंज नहीं होता, सब कुछ यहाँ पे फिक्स्ड रहता है स्ट्रेटोपॉज में। और इसको हिंदी में भी इसी तरीके से लिखा जाएगा, स्ट्रेटो स्ट्रेटोपॉज। देखो पॉज का मतलब ही क्या होता है, रुकना। तो यहाँ पे क्या हो रही है कि क्लाइमेटिक कंडीशंस जो चेंज हो रही थी, जो टेम्परेचर घट रहा था बढ़ रहा था, उन सब चीज़ों में पॉज लग गया, उन सब चीज़ों में रुकावट देखने को मिली। ठीक, तो अब हमने क्या क्या कौन सी लेयर देख ली, ट्रोपोस्फेयर देख लिया, स्ट्रेटोस्फेयर देख लिया, मीजोस्फेयर देख लिया। अब हम मूव करते हैं आयनोस्फेयर की तरफ। अब देखिए आयनोस्फेयर क्या होती है, सबसे पहले हम समझते हैं कि आयन्स क्या होते हैं। तो जो हमारे चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, यानी कि ऐसे पार्टिकल्स जिन पे किसी तरीके का चार्ज प्रेजेंट हो, जिस पे कोई ना कोई आवेश हो, उसको हमने क्या बोला, आयन बोला। अब हम जानते हैं कि ये जो हमारे आयन्स होते हैं ये दो तरीके के हो सकते हैं, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव। तो या तो ये धनावेशित होंगे या फिर ये ऋणावेशित होंगे, दो ही तरीके के तो होंगे। तो इस लेयर में हमें क्या देखने को मिला, इस लेयर में हमें देखने को मिलती है इस तरीके के ये charge particles, plus plus minus minus, इस तरीके के हमें चार्ज पार्टिकल देखने को मिलेंगे। अब आप मुझे खुद सोच के बताओ कि जब मुझे ये चार्ज पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे टेम्परेचर कम होगा कि ज़्यादा होगा? ऑब्वियस बात है कि हमारा टेम्परेचर यहाँ पे थोड़ा सा राइज कर जाएगा। तो ध्यान रखना कि जैसे ही मैं अपनी एग्जॉस्फेयर से यानी कि मध्य मंडल से ऊपर की तरफ मूव करूँगी, वैसे ही यहाँ पे जो टेम्परेचर है मेरा वो फिर से राइज करना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही सनरेज इस पर पड़ेंगी और ये जो चार्ज पार्टिकल्स हैं इनको एनर्जी मिल जाएगी। अब जब एनर्जी मिल जाएगी तो ये मूव करना शुरू कर देंगे, जब ये मूव करना शुरू कर देंगे तो ये टेम्परेचर को बढ़ाना शुरू कर देंगे, इसीलिए यहाँ टेम्परेचर हमें थोड़ा सा ज़्यादा फिर से मिलना शुरू हो जाएगा। अब इस आयनोस्फीयर का काम क्या होता है, देखो अभी अभी मैंने बताया आपको कि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहे हैं, चार्ज पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि जो आवेश है वो देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, इस लेयर में क्या होता है, जितना भी आपका कम्युनिकेशन वाला काम होता है यानी कि दूर संचार वाला काम होता है, जिससे कि आप एक जगह से बैठे बैठे दूसरे जगह से के बैठे व्यक्ति से बात कर सकते हैं, जितना भी कम्युनिकेशन संचार वाला कार्य है वो सब हमारा इसी लेयर में आता है। तो इसका मेन काम क्या होता है, कम्युनिकेशन सेटअप करना, कम्युनिकेशन यानी कि दूर संचार। और दूसरा, जितने भी हम सैटेलाइट्स वगैरह, ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट जो हमारे मूव करते हैं वो सारे के सारे हमारे इसी लेयर में छोड़े जाते हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो क्वेश्चन इस तरीके से ही आएगा कि जो भी आप कम्युनिकेट कर पाते हैं उसमें कौन सी लेयर हमारी हेल्प करती है, जो टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट होते हैं, उपग्रह छोड़े जाते हैं, वो कौन सी लेयर में मूव करते हैं, तो वो हमारे मूव करते हैं आयन मंडल में यानी कि आयनोस्फेयर में। अब हम बात करते हैं लास्ट एग्जॉस्फेयर की। देखो एग्जॉस्फेयर में इतना कुछ है नहीं जानने के लिए, एग्जॉस्फेयर का भी हमें ढंग से यही नहीं पता लग पाया है कि ये कितनी ऊंचाई तक जाता है। अभी तक माना जाता है कि ये दस हज़ार किलोमीटर तक इसकी जो हाइट है वो हो सकती है। तो एग्जॉस्फेयर में जनरली और हमारा कुछ है नहीं जानने के लिए, ये हमारा स्पेस तक फैला हुआ है। तो ये था हमारा पूरा एटमॉस्फेयर वाला पार्ट। I hope बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्लस अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए ताकि उन सबको भी ये सब चीज़ें पता चल सके, उन्हें समझ में आ सके। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ जाइए और उसको ज्वाइन करिए। तब तक पढ़ते रहिए। All the very best.